Hello friends, welcome back to my channel अर्थशास्त्र की नगरी। फ्रेंड्स, मैं आपको क्लास ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स का फुल कोर्स कराऊंगा हिंदी में। अगर आप क्लास ट्वेल्थ की इकोनॉमिक्स का फुल कोर्स करना चाहते हो हिंदी में तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज हम जो पढ़ने जा रहे हैं वो पढ़ने जा रहे हैं सभी बच्चों का कंफ्यूजिंग टॉपिक तटस्थता वक्र से संबंधित अवधारणाएं। ये जो है सभी बच्चों का कंफ्यूजिंग टॉपिक क्यों रहता है? क्योंकि इसमें जो है बच्चों को बहुत ही दिक्कत, बहुत ही परेशानी। में क्या दिक्कत क्या परेशानी है तटस्थता वक्र, किसी से पूछो कि तटस्थता वक्र क्या है तो वो जो है पी पी सी की डेफिनेशन बताता है कि भाई जो पी पी सी की डेफिनेशन है ना उसी को तटस्थता वक्र में जोड़ता है। क्या भाई वही तो है जो पी पी सी बताता है वही तटस्थता वक्र भी बताता है। मोस्टली बच्चों की यही दिक्कत है। तो आज जो है इस वीडियो के अंदर हम उन सभी बच्चों की दिक्कत परेशानी को दूर करने वाले हैं जिनको पी पी सी और तटस्थता वक्र जो है सेम लगता है। आज हम इस वीडियो में तटस्थता वक्र से रिलेटेड वो सारे क्वेश्चन इसके अंदर कवर कर लेंगे। तटस्थता वक्र क्या है, तटस्थता वक्र की विशेषताएं, तटस्थता मानचित्र क्या है, एक दिश अनधिमान वक्र क्या है, सारे के सारे क्वेश्चन, जिस जिस टाइप के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछता है, किस किस टाइप के आपके एग्जाम में आ सकते हैं, ये सारे के सारे क्वेश्चन हम जो है इस वीडियो के अंदर आज हम कवर कर लेंगे। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, किसी भी चैप्टर में, किसी भी क्वेश्चन में, WhatsApp नंबर आपका मेरे पास ही है, नहीं है तो सेव कर लीजिए और फ्रीली बिना कुछ सोचे समझे कोई भी क्वेश्चन ना आ रहा हो, कोई सा न्यूमेरिकल आपसे ना हो रहा हो, मेरे को WhatsApp पे उस क्वेश्चन की पिक सेंड कर सकते हैं। मैं आपको बता दूंगा उस पर कि उसका सोल्यूशन जो है वो क्या होगा। तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, पहले थोड़ी किताबी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं कि भाई तटस्थता वक्र जो है वो आखिर है क्या, ठीक है ना। पहले थोड़ी किताबी लैंग्वेज देख लेते हैं, फिर आएंगे अपनी लैंग्वेज पर। देखो क्या कह रहा है, विशेषता को भी इग्नोर मार दीजिए, पहले केवल अर्थ पे गौर कीजिए। कह रहा है तटस्थता वक्र क्या है, कह रहा है ये दो वस्तुओं के दो वस्तुओं के ऐसे संयोजनों को दर्शाता है जिससे उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि प्राप्त होती है। देखो क्या ध्यान रखना है आपको, कह रहा है दो वस्तुओं के संयोजनों को दर्शाएगा, दो वस्तुओं के संयोजनों को दर्शाएगा जिससे उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि, ये लाइन इंपॉर्टेंट है। कह रहे दो वस्तुओं के ऐसे कॉम्बिनेशन को दर्शाएगा जिससे उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि प्राप्त होती है। ये तो हो गई थोड़ी बुक की लैंग्वेज, ठीक है ना। अब आ जाइए थोड़ी अपनी वाली लैंग्वेज पे। देखो इसको मैं आपको ग्राफ से बताता हूँ तो आपको जो है बहुत ही अच्छे से समझ आ जाएगा कि ये क्या कहना चाह रहा था, ठीक है ना। देखो अभी विशेषताएं विशेषताएं बाकी बाद में देख लेंगे, पहले तो ये जो डेफिनेशन बता रहा है इसको आप ग्राफ से समझोगे तो ज़्यादा अच्छे से समझ आएगा, ठीक है ना। ऐसे तो बुक की लैंग्वेज तो बहुत पढ़ रखी होगी आपने, अब देखो ग्राफ से समझो इसको कि ये है क्या, ये क्या कहना चाह रहा है कि उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि मिलती है। देखो इसके लिए क्या करो, पहले सबसे पहले ज़रा ग्राफ ड्रॉ कर लेते हैं, फिर बाकी की चर्चा, बाकी का मुद्दा जो है वो तो हम बाद में भी सीख लेंगे। देखो इधर लिख लीजिए आप, बताइए आपको एक्स एक्सिस, इधर लिख लीजिए वाई एक्सिस, इधर लिख लीजिए ज़ीरो, ठीक है ना, ओरिजिन। अब एक्स एक्सिस पे क्या करना है, कोई भी दो वस्तु ले लीजिए। देखो पी पी सी की तरह ये भी दो वस्तुओं के संयोजनों को दर्शाता है, ठीक है ना। तो कोई भी दो वस्तुएं ले लीजिए। मान लो एक मैंने ले ली, चलो मैं वस्तु एक्स लिख लेता हूँ यहाँ पे, आ, वस्तु एक्स, और इधर लिख लीजिए वस्तु वाई, ठीक है ना। दो वस्तुएं लिख ली मैंने। अब ये बनता कैसे है, देखो अभी मैं पेन से ड्रॉ कर रहा हूँ। ये बनता है आपका कुछ इस तरीके से। इसको क्या कहते हैं, आईसी। आईसी बोले तो आईसी बोले तो indifference curve, ठीक है ना। अब अब देखो अब ये क्या कह रहा था। अब इस पे क्या होता है, इस आईसी पर, इस आईसी पर कुछ पॉइंट होते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए एक ये पॉइंट ले लो, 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 ठीक है ना। मान लो ये वाला जो पॉइंट है, गौर कीजिएगा कौन सा पॉइंट कह रहा हूँ मैं, स्केल से लाइन खींच देता हूँ तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। देखिए ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट और ये वाला पॉइंट। देखो मान लो ये वाला जो पॉइंट है, ये वाला पॉइंट है, मान लो एक्स वस्तु की ए की क्वांटिटी ले रहा है, वाई वस्तु की जो है मान लो ये पाँच क्वांटिटी ले रहा है। ये वाला पॉइंट पे मान लो दो और चार, इस पे मान लो तीन और तीन, इस पे मान लो चार और दो, और इस पे मान लो आ, पाँच और एक, ठीक है ना। अब देखो, अब आ जाओ उसकी लैंग्वेज पे। कह रहा है आईसी जो है, तटस्थता वक्र जो है, ये दो वस्तुओं के, वस्तु एक्स और वस्तु वाई, दो वस्तुओं के ऐसे संयोजनों को दर्शा रहा है। इसको क्या कहते हैं, संयोजन, कॉम्बिनेशन। ऐसे संयोजनों को दर्शा रहा है जिससे उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि मिलती है। संतुष्टि को यूटिलिटी भी कहते हैं, ध्यान रखिएगा, संतुष्टि को यूटिलिटी भी कहते हैं। मतलब क्या हुआ, इस आईसी पर, इस आईसी पर जितने भी पॉइंट हैं या जितने भी कॉम्बिनेशन है, उपभोक्ता इसमें से कोई सा भी कॉम्बिनेशन को चूज़ कर ले, उपभोक्ता इसमें से कोई से भी कॉम्बिनेशन को चूज़ कर ले, उसको एक समान संतुष्टि मिलेगी, समान उपयोगिता मिलेगी। मान लो यहाँ से इसको उपयोगिता मिल रही है मान लो बीस यूटिलिटी, मान लो अज्यूम कर लिया। अब इसका क्या मतलब हुआ कि अगर उपभोक्ता वस्तु एक्स, वस्तु एक्स पे मान लो मैंने लिख लिया समोसे, ठीक है, एक तरफ ले लो समोसे और यहाँ पे लिख लो मान लो मैंने लिख लिया ब्रेड पकौड़े, ठीक है ना। अगर उपभोक्ता दो समोसे खाए या चार ब्रेड पकौड़े खाए, दो समोसे खाए या चार ब्रेड पकौड़े खाए तब भी उसको बीस यूटिलिटी मिलेगी, या वो चार समोसे खाए दो ब्रेड पकौड़े खाए तब भी उसको जो है सेम ही उपयोगिता मिलेगी, बीस यूटिलिटी, ठीक है ना। इस आईसी पर, ये वाला जो तटस्थता वक्र है, इस आईसी पर वो कोई सा भी कॉम्बिनेशन को ले ले, उसको जो यूटिलिटी, जो सेटिस्फैक्शन मिलनी है वो बीस ही मिलेगी, क्योंकि तटस्थता वक्र क्या है, दो वस्तुओं के ऐसे संयोजनों को दर्शा रहा है जिससे उपभोक्ता को एक समान संतुष्टि मिलती है। भले ही वो एक समोसा खाए या पांच ब्रेड पकौड़े खाए तब भी बीस मिलेगी, भले ही वो पांच समोसे खाए एक ब्रेड पकौड़ा खाए तब भी बीस मिलेगी, चार या दो, तीन या तीन बराबर का कुछ भी खाए, इस आईसी पर जितने भी पॉइंट हैं उससे उपभोक्ता को समान संतुष्टि मिलेगी, उसको तटस्थता वक्र कहते हैं, ठीक है ना। मे बी आपको ये बुक लैंग्वेज से ज़्यादा अच्छा इसमें समझ आया होगा कि ये क्या कहना चाह रहा है, और ये मैंने अज्यूम करा है, ठीक है ना। अब आ जाओ ज़रा इसकी बुक लैंग्वेज पे, इसकी विशेषताओं पर कि विशेषताओं में क्या कहना चाह रहा है। सबसे पहले क्या कह रहा है, कह रहा है तटस्थता वक्र जो है वो हमेशा बाएं से दाएं ढालू होता है, ये इसकी सबसे पहली विशेषता है, ठीक है ना। तटस्थता वक्र जो है हमेशा बाएं से दाएं ढालू होता है। तो अब क्यों होता है बाएं से दाएं ढालू क्यों होता है, तो आपको इसलिए लिखना है क्योंकि अगर उपभोक्ता को एक वस्तु का उपभोग बढ़ाना है, अगर उपभोक्ता को एक वस्तु का उपभोग बढ़ाना है तो दूसरी वस्तु का उपभोग उसे घटाना पड़ता है। देखो अगर हम इस वाले कॉम्बिनेशन पे थे, यहाँ पे हम कितने समोसे खा रहे हैं, एक समोसा खा रहे हैं, और यहाँ पे ब्रेड पकौड़े कितने खा रहे थे, पाँच। अगर उपभोक्ता को समोसे ज़्यादा खाने हैं, अगर एक से दो करना है तो ब्रेड पकौड़े कितने डिक्रीज़ करने पड़ेंगे, एक डिक्रीज़ करने पड़ेंगे। अगर और समोसे चाहिए और डिक्रीज़, और समोसे चाहिए और डिक्रीज़, और समोसे चाहिए और डिक्रीज़। तो तटस्थता वक्र इस वजह से क्या बन रहा है, इस शेप का बन गया, बाएं से दाएं नीचे की ओर ढालू होता है। और क्यों होता है, अगर उपभोक्ता को एक वस्तु का भोग बढ़ाना है तो दूसरी वस्तु का भोग जो है वो घटाना पड़ेगा, ठीक है ना। उसके बाद है क्या रहा है, तटस्थता वक्र जो है, तटस्थता वक्र जो है वो एक दूसरे को ना तो छूते हैं और ना ही काट सकते हैं। मतलब क्या हुआ इसका, जैसे ये जो शेप का बना है ये हमेशा इस इस शेप का बनेगा, ना तो छू सकते हैं और ना ही काट सकते हैं। इसका क्या मतलब हुआ, जैसे मान लो ये ग्राफ है, मान लो मैंने बताया आईसी ऐसे बनता है, तो ना तो ये कभी ऐसा बन सकता है, मान लो ये हो गया आईसी, ये हो गया आईसी वन, ना तो ये कभी ऐसा बनेगा और ना ही मान लो ये आईसी बना दिया मैंने आपको, सॉरी ये ऐसे बना दिया, ना ही कोई छूता हुआ जाएगा, ठीक है ना, ना ही ये टच कर, ना ही ऐसा बन सकता है, ना ही ऐसा बन सकता है। क्यों? क्योंकि प्रत्येक तटस्थता वक्र का अपनी संतुष्टि स्तर अलग अलग होता है। भाई आईसी इस वाले का संतुष्टि स्तर अपना अलग होगा। देखो ये हमेशा ऐसे बनेंगे, ये हो गया आईसी वन, मान लो ये हो गया आईसी टू, ये हो गया आपका I C three, one two three, I C one I C two I C three लिख लेना। अब भाई मान लो इस पे जो है उपभोक्ता को बीस यूटिलिटी मिल रही है, इस पे जो है उपभोक्ता को तीस यूटिलिटी मिल रही है, ये इससे उपभोक्ता को चालीस यूटिलिटी मिल रही है, ठीक है ना। सभी तटस्थता वक्र का संतुष्टि स्तर, सेटिस्फैक्शन लेवल क्या होता है, अलग अलग होता है, ठीक है ना। इसलिए ये कभी भी आपस में कभी टच ही नहीं कर सकते। टच करेंगे मतलब क्या है, दो तटस्थता वक्र का संतुष्टि स्तर सेम है अगर टच या इंटरसेक्ट कर रहे हैं, बट ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता है। इसलिए ना तो ये कभी एक दूसरे को छूते हैं ना ही एक दूसरे को काटते हैं, ये सब अलग अलग बनते हैं, ठीक है ना। और क्यों बनते हैं? क्योंकि प्रत्येक तटस्थता वक्र का अपना संतुष्टि स्तर अलग अलग होता है। अब आ जाइए उसके बाद तीसरी विशेषता पर। तीसरी विशेषता मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, तीसरी विशेषता मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। कह रहा है तटस्थता वक्र का ढलान मूल बिंदु की ओर कैसा रहता है, उन्नतोदर रहता है। इस शेप को क्या कहते हैं, इस शेप को कहते हैं उन्नतोदर। क्या कहते हैं शेप को? उन्नतोदर, ठीक है ना। और ऐसा क्यों रहता है? ऐसा इसलिए रहता है क्योंकि प्रतिस्थापन की सीमांत दर घटती जाती है। क्या कह रहा हूँ मैं? क्योंकि प्रतिस्थापन की सीमांत दर घटती जाती है, जिस वजह से जो है तटस्थता वक्र क्या रहता है, मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर रहता है। अब इस ये विशेषता जो है थर्ड, ये विशेषता ये आपसे इंडिविजुअल भी पूछ सकता है अलग कि भाई केवल ये बताओ कि तटस्थता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर क्यों होता है, तो वहाँ पर केवल आपको इसी को एक्सप्लेन करना पड़ेगा और प्रतिस्थापन की सीमांत दर को एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि प्रतिस्थापन की सीमांत दर जो है क्या होती है, कैसे कैलकुलेट होती है, ठीक है ना। तो अभी मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में लास्ट में कि प्रतिस्थापन की सीमांत दर जो है वो क्या होती है, तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखते रहिएगा। तो अभी फ़िलहाल इतना ध्यान रख लीजिए, इस शेप को क्या कहते हैं, उन्नतोदर। और ऐसी किस लिए बन रही है, घटती हुई के कारण, घटती हुई के कारण पी तटस्थता वक्र जो है मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर होता है। अब जैसे मैं, अगर आपने मेरी पी पी सी वाली वीडियो देखी होगी तो मैंने उसमें आपको बताया था। अब इसको, इस शेप को तो कहते हैं उन्नतोदर। मान लो अगर आई सी ऐसा बनने लगे, सॉरी मान लो अगर आई सी ऐसा बनने लगे, मान लो ऐसे, इस शेप को क्या कहते हैं नतोदर, इस शेप को क्या कहते हैं नतोदर। ये इसको टच नहीं करेगा, ठीक है ना, ये इसको टच नहीं करता। ये मान लो ऐसा बन जाए, इस शेप को क्या कहते हैं, इस शेप का ऐसे, तो इसको कहते हैं नतोदर। तो ऐसा कब बनेगा आई सी? ऐसा आई सी तब बनेगा जब प्रतिस्थापन की सीमांत दर क्या होगा, बढ़ेगी। जब प्रतिस्थापन की सीमांत दर क्या होगा, बढ़ेगी। और जब घटेगी तो कैसा बनेगा, तो बनेगा इस शेप का उन्नतोदर। और जब स्थिर प्रतिस्थापन की सीमांत जब दर जब स्थिर होती है तो आई सी ऐसे भी बन सकता है, एक्स एक्सिस के समांतर भी कह सकते हो या एक सीधी रेखा बन जाएगी ये भी कह सकते हो। तो तीन तरीके के क्वेश्चन सेम जैसे पी पी सी के अंदर है ऐसे ही सेम इसके अंदर भी है। जैसे भाई जब घटती हुई होती है तो नतोदर, जब बढ़ती हुई होती है ओ सॉरी जब घटती हुई होती है तो उन्नतोदर, जब बढ़ती हुई होती है तो नतोदर, और जब स्थिर होती है तो एक सीधी रेखा होती है या एक्स एक्सिस के समांतर। तो तटस्थता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर क्यों होता है? तटस्थता वक्र मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर इसलिए होता है क्योंकि प्रतिस्थापन की सीमांत दर घटती जाती है, और ये होती क्या है अभी हम सीखेंगे कि ये क्या है। चौथी विशेषता है इसकी, तटस्थता वक्रों में सबसे ऊंचा वक्र सबसे अधिक संतुष्टि दर्शाता है। मतलब क्या हुआ, जितना ऊंचा आईसी कर्व होगा, जितना ऊंचा आईसी कर्व होगा उतना ही ज़्यादा सेटिस्फेक्शन होगा। जैसे यहाँ पे देखो I C one, I C two, I C three तीन है, तो जितना ऊंचा ऊंचा आईसी है तो आईसी थ्री जो है वो सबसे ज़्यादा सेटिस्फेक्शन दे रहा है, सबसे ज़्यादा संतुष्टि दे रहा है, फोर्टी यूटिलिटी। इस इस तटस्थता वक्र पर जितने भी कॉम्बिनेशन होंगे वो सब चालीस यूटिलिटी फोर्टी के सेटिस्फेक्शन देंगे। जितना नीचा, जितना लोअर आईसी कर्व होता है उतनी लोअर सेटिस्फेक्शन देता है, जितना ऊंचा आईसी कर्व होता है उतनी ऊंची सेटिस्फेक्शन देता है, ठीक है ना। तो चार विशेषता तो हो गई इसकी ये किताबी वाली। पांचवी आप इसमें ये भी लिख सकते हो कि भाई तटस्थता वक्र ना तो एक्स अक्ष को छूता है ना ही वाई अक्ष को छूता है। मतलब ना तो ये ऐसे बनेगा एक्स अक्ष को छूता हुआ और ना ही ये कभी ऐसे बनेगा वाई अक्ष को छूता हुआ। ये ऐसे कभी भी नहीं बनते हैं, ना ही एक्स अक्ष को छूते हैं ना ही वाई अक्ष को छूते हैं। देखो मैं आपको बता दूं तटस्थता वक्र की विशेषताएं, ये एक most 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 important exam के अंदर फिक्स है, कंपलसरी सिक्स मार्क्स की। तटस्थता वक्र की विशेषताएं एग्जाम के अंदर आती भी हैं और कोई इंडिविजुअल फीचर्स आपका पूछ सकता है कि भाई केवल इसको एक्सप्लेन करो, और उसके अंदर जो है सबसे पहले थर्ड कि ये मूल बिंदु की ओर उन्नतोदर क्यों होता है ये बताइए, ये सबसे ज़्यादा मोस्ट इम्पोर्टेंट है, मोस्टली ये आती है आपकी एग्ज़ाम में कि भाई इसको एक्सप्लेन करो। तो मैं भी आपको ये तटस्थता वक्र क्या होता है ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा, और इसकी विशेषताएं क्या होती हैं और ऐसी क्यों होती हैं ये आपको अच्छे से समझ आ गया होगा। अब हमारे को पढ़ना है कि भाई तटस्थता वक्र क्या है ये पता चल गया, इसकी विशेषताएं क्या है ये भी पता चल गया। अब एक कॉन्सेप्ट है तटस्थता मानचित्र, एक नंबर का कभी कभार आपकी जब किस्मत ख़राब हो तब पूछ सकता है कि भाई तटस्थता मानचित्र जो है वो क्या होता है। तो देखो क्या कह रहा है तटस्थता मानचित्र के बारे में, कह रहा है संतुष्टि के विभिन्न स्तर दर्शाने वाले तटस्थता वक्रों के समूह को तटस्थता मानचित्र कहते हैं। ये तो हो गई थोड़ी किताबी लैंग्वेज। क्या कह रहा है, संतुष्टि के विभिन्न स्तर दर्शाने वाले तटस्थता वक्र के समूह को तटस्थता मानचित्र कहते हैं। अब आ जाइए ज़रा थोड़ी अपनी लैंग्वेज पर कि ये क्या कहना चाह रहा था। ये ये कहना चाह रहा है कि जब बहुत सारे आईसी होते हैं ना, बहुत सारे तटस्थता वक्र जो होते हैं उनका जो समूह होता है उसको तटस्थता मानचित्र कहते हैं। जैसे मान लो ये हो गया आईसी वन, ये हो गया आपका आईसी टू, ये हो गया आपका आईसी थ्री। तो ये क्या होगा, इसमें बहुत एक जिसमें भी एक से ज़्यादा आईसी होते हैं उसे तटस्थता मानचित्र कहते हैं। ये सिंपल है और इतना कोई ऐसा इंपॉर्टेंट नहीं है। वन मार्क्स में कभी कभार तब आ सकता है जब आपकी किस्मत ख़राब हो। तो ये मैंने आपको इसलिए बता दिया क्योंकि किस्मत तो ख़राब है ही आपकी, तो कुछ भी आ सकता है, इसलिए पढ़ लीजिए कि ये तटस्थता मानचित्र जो है वो क्या होता है। तो जो संतुष्टि के अलग अलग, अब जैसे आई सी वन मान लो ये दे रहा है बीस, ये दे रहा है तीस, ये दे रहा है चालीस। जितना ज़्यादा ऊंचा आई सी कर्व होगा उतनी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन, जितना नीचा आई सी कर्व होगा उतनी लोअर सेटिस्फेक्शन। ये ये इसकी इम्पोर्टेंट विशेषता है, ये आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। जितना ऊंचा आई सी कर्व होता है उतनी ज़्यादा सेटिस्फेक्शन देता है, जितना लोअर आई सी, जितना नीचा तटस्थता वक्र होता है उतनी कम सेटिस्फेक्शन देता है। तो ये तो हो गया तटस्थता मानचित्र। अब आजकल एक मार्क्स का ये बहुत आ रहा है कि भाई ये एक दिष्ट अधिमान, एक दिष्ट अधिमान क्या होता है, ये इम्पोर्टेंट है, मोस्ट इम्पोर्टेंट, ये आपका एग्जाम में आजकल बहुत आ रहा है। तो देखो पहले तो थोड़ी किताबी लैंग्वेज पढ़ लेते हैं क्या कह रहा है। कह रहा है ये इस मान्यता पर आधारित है कि उपभोक्ता कम वस्तु की बजाय अधिक वस्तु लेना पसंद करता है। वो तो सिंपल सी बात है। कह रहा है उपभोक्ता कम वस्तु की बजाय अधिक वस्तुएं लेना पसंद करता है। क्यों? क्योंकि कह रहा है अधिक वस्तु के उपभोग से अधिक संतुष्टि संभव है। ये कह रहा है। ये देखो ये तो हो गई थोड़ी किताबी लैंग्वेज। अब आ जाओ थोड़े अपने वाले मुद्दे पर, ये क्या कहना चाह रहा है। मान लो दो तरीके के बंडल हैं हमारे पास, दो तरीके के संयोजन हैं, दो तरीके की वस्तुएं हैं। जैसे मान लो पहली वस्तु के अंदर जो है, मान लो मान लो सात समोसे हैं, ठीक है ना, वही वाला एग्जांपल ले लो। पहला जो संयोजन है हमारे पास उसमें सात समोसे सात ब्रेड पकोड़े हैं। सात समोसे, ये क्या है पहले वाला, ये है समोसे, और ये क्या है दूसरे वाला, ये है ब्रेड पकोड़े, ठीक है ना। पहले वाले संयोजन के अंदर ये है, दूसरे वाले संयोजन के अंदर आठ समोसे सात ब्रेड पकोड़े। इसमें समोसे कितने हैं, एक समोसा ज़्यादा है और इसमें ब्रेड पकोड़े उतने ही हैं। यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि दूसरी वस्तु की क्वांटिटी में कोई कमी नहीं आ रही है। दूसरी वस्तु पहले वाले संयोजन में भी सात ब्रेड पकोड़े थे और दूसरे वाले संयोजन में भी सात ही ब्रेड पकोड़े हैं, बस अंतर क्या है दोनों में, पहले वाले में समोसे सात ही थे, दूसरे वाले में समोसे आठ हैं। तो ये कह रहा है उपभोक्ता किसको प्रेफर करेगा, उपभोक्ता इसको प्रेफर करेगा। क्यों? क्योंकि ये इस मान्यता पर आधारित है कि उपभोक्ता कम वस्तुओं की बजाय अधिक वस्तुएं लेना पसंद करता है। भाई ये भी उतने रुपए की आ रही है, ये भी उतने रुपए की आ रही है, ये भी उतनी सेटिस्फेक्शन देगा और ये भी उतनी सेटिस्फेक्शन देगा। तो भाई जब दोनों इक्वल की सेटिस्फेक्शन देंगे तो कंज्यूमर इसको लेगा ना, समोसे ज़्यादा मिल रहे हैं, ठीक है ना। तो ये इस मान्यता पर आधारित है कि उपभोक्ता कम वस्तु की बजाय अधिक वस्तु लेना पसंद करता है, क्योंकि अधिक वस्तु से क्या होता है, अधिक वस्तु के उपभोग से अधिक संतुष्टि, ज़्यादा सेटिस्फेक्शन मिलती है, ठीक है ना। तो ये वन मार्क्स का आ सकता है आपका, ये इम्पॉर्टेंट है। और उसके बाद लास्ट है हमारा प्रतिस्थापन की सीमांत दर जो है वो क्या है। देखो कह रहा है प्रतिस्थापन की सीमांत दर वह दर है, प्रतिस्थापन की सीमांत दर वह दर है जिस पर उपभोक्ता वस्तु एक की अतिरिक्त इकाई प्राप्त करने के लिए वस्तु दो की मात्रा त्यागने के लिए तैयार है। मतलब किस रेट पर, किस रेट पर वह दर जिस पर उपभोक्ता वस्तु एक की, अगर हमें वस्तु एक की ज़्यादा क्वांटिटी चाहिए, वस्तु एक की अतिरिक्त इकाई चाहिए, तो उसको प्राप्त करने के लिए हम वस्तु दो की कितनी मात्रा त्याग रहे हैं, उस दर को हम क्या कहते हैं, उस दर को हम कहते हैं प्रतिस्थापन की सीमांत दर। मोस्ट इम्पॉर्टेंट है ये आपकी वन मार्क्स में कभी भी पूछी जा सकती है कि प्रतिस्थापन की सीमांत दर क्या होती है। और इसका फॉर्मूला क्या है, इसका फॉर्मूला, इसको किससे डिनोट करते हैं, इसको डिनोट करते हैं M R S X Y.
किससे डिनोट करते हैं इसको? इसको डिनोट करते हैं M R S X Y is equal to delta वस्तु वाई डिवाइडेड बाय डेल्टा वस्तु एक्स। और ध्यान रखना है आपको, जब ये घटती है, जब ये घटती है तो तटस्थता वक्र कैसा बनता है, तो तटस्थता वक्र बनता है आपका उन्नतोदर। और जब ये बढ़ती है तो तटस्थता वक्र आपका कैसा बनता है, तो वो बनता है नतोदर। और जब ये स्थिर होती है तो तटस्थता वक्र कैसा बनता है, तो तटस्थता वक्र एक सीधी रेखा में बन जाता है। ये आपको ध्यान रखना है इसके अंदर, ये मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। जैसे जैसे पीपीसी के अंदर है वैसे ही सेम एज it is इसके अंदर भी जो है वही है। जो अगर आपको पीपीसी का आपने मेरी वीडियो देखी होगी तो पीपीसी में भी मैंने आपको बताया था, उसमें आप जैसे आता है जैसे पीपीसी एक सीधी रेखा कब होती है, तो भाई जब सीमांत अवसर लागत, जब सीमांत अवसर लागत स्थिर होती है तो पीपीसी एक सीधी रेखा होती है। सेम एज it is इसके अंदर भी है कि ये भी आ सकता है कि आईसी तटस्थता वक्र एक्स अक्ष के समांतर कब होगा, या आईसी तटस्थता वक्र एक सीधी रेखा कब होगी, जब प्रतिस्थापन की सीमांत दर स्थिर होती है। ये आपको जो है ध्यान रखना है इसके अंदर, ठीक है ना। तो मे बी ये आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा कि भाई तटस्थता वक्र जो है वो क्या है, तटस्थता वक्र की विशेषताएं क्या है, तटस्थता मानचित्र क्या है, एकदिष्ट अधिमान क्या है, प्रतिस्थापन की सीमांत दर क्या है, तटस्थता वक्र का ग्राफ कैसे बनता है। ये सारी चीज़ें थी तटस्थता वक्र से रिलेटेड। ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। एक तो इसकी विशेषताएं, विशेषताएं इसकी मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। इसका यूज़ जो है हमें अब जब हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि तटस्थता वक्र से उपभोक्ता संतुलन कैसे निकालते हैं, तो वो आपको वहाँ पे इसका यूटिलाइजेशन होगा, वहाँ पर इसका यूज़ होगा। तो जब तक आपको ये नहीं पता होगा तटस्थता वक्र क्या है, इसकी विशेषताएं क्या होती है, तब तक हम उपभोक्ता संतुलन तटस्थता वक्र से नहीं कर सकते। इस वजह से मैंने आपको पहले ये कॉन्सेप्ट क्लियर कराया था, इससे पहले बजट रेखा करा दी थी और अब मैंने तटस्थता वक्र करा दिया। आपको दोनों कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुके हैं। तो अब हम उपभोक्ता संतुलन पढ़ सकते हैं तटस्थता वक्र विश्लेषण से, ठीक है ना। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। मे भी आपको ये पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा। अगर अब भी क्लियर नहीं हुआ है तो WhatsApp नंबर आपके पास ही है, फ्रीली बिना कुछ सोचे समझे मेरे को मैसेज कर दीजिएगा कि सर जी समझ नहीं आया है, मुझे दोबारा बता दीजिए। वीडियो जैसी भी लगे, अच्छी लगे बुरी लगे, कमेंट करना मत भूलिएगा यार। आप कमेंट करना भूल जाते हो पूरी वीडियो देखकर, तो कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपको वीडियो जो है कैसी लगी है। अच्छी लगे तब भी, बुरी लगे तब भी कोई दिक्कत नहीं है, डिसलाइक कर दीजिएगा। अगर अच्छी ना लगी हो, और अच्छी लगी हो तो फिर तो आपको पता ही है क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और अपने फ्रेंड्स में शेयर करना है, ताकि उनकी भी जो दिक्कत परेशानी है, जो तटस्थता वक्र को पीपीसी की डेफिनेशन बताते हैं, तो उनकी भी दिक्कत परेशानी थोड़ी दूर हो जाए कि भाई इन दोनों में डिफरेंस क्या है, what is the difference between P P C and indifference curve, ठीक है ना। तो उनकी भी थोड़ी दिक्कत परेशानी दूर हो, तो शेयर करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट वीडियो हमारी मोस्ट इम्पोर्टेंट है क्योंकि वो है most most fix question exam के अंदर, घोल के पी जाना उसे, और वो है उपभोक्ता संतुलन तटस्थता वक्र विश्लेषण से, ठीक है ना। तो thank you so much, आपने मेरी वीडियो को वॉच किया, अपना वैल्यूएबल टाइम दिया, पच्चीस मिनट मेरे लिए निकाले। तो have a good day, bye bye.